तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यूएस मार्केट्स में एक बार फिर से हमको लाल निशान देखने को मिल रहा है। Dow Jones S and P five hundred हमको ऑलमोस्ट एक परसेंट की करेक्शन पे देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि कल बहुत इंपॉर्टेंट डे है, एफओएमसी की मीटिंग होने वाली है। इंटरेस्ट रेट हाइक को लेकर यहाँ पर डिसीजन आने वाला है। कितना होगा इंटरेस्ट रेट, क्या होंगे स्टेटमेंट, हॉकिश डोविश, ये तो कल ही पता चलेगा, लेकिन at this point of time market काफ़ी वॉलेटाइल है। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ रशिया की, तो देखिए आप रशियन मार्केट्स में हमको सात से आठ परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। तो रशियन मार्केट्स का भी यहाँ पर डेफिनेटली कहीं ना कहीं इंपैक्ट पड़ रहा है, यूएस मार्केट्स में भी और इमर्जिंग मार्केट्स में भी पड़ सकता है। तो उसके पीछे क्या रीज़न है, क्यों रशिया का MARKET गिर रहा है, क्यों रशिया में यहाँ पर ब्रेकडाउन हमको आता हुआ देखने को मिल रहा है। जस्ट इससे पहले वाला वीडियो आपके साथ मैंने यहाँ पर साझा किया है, इसको जाके ज़रूर देखिएगा। बहुत ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन शेयर करी है। इन्फोसिस और डॉक्टर लाल पैथ लैब को भी यहाँ पर कवर किया है, तो ये वीडियो आप जाके ज़रूर देखिएगा। चलिए अब बात करते हैं, देखिए मार्केट्स में गिरावट होगी तो यहाँ पर स्टॉक्स भी करेक्ट होंगे। तो कौन सा वो स्टॉक है जो आपको यहाँ पर डेफिनेटली उठाना चाहिए, इस गिरावट में एसआईपी करनी चाहिए, इस स्टॉक में क्यों आपको बाइंग करनी है, उसके पीछे क्या रीज़न है, क्या रैशनल है, टेक्निकल चार्ट पे क्या लेवल्स हैं, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, वीडियो के साथ बने रहिए। तो स्टॉक का नाम है one and only Polycab India. Polycab wire and cable अगर मैं बात करूं सेगमेंट की, मार्केट लीडिंग कंपनी है, इंडिया का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर है और कई टाइम से इसका मार्केट शेयर यहाँ पर हमको परसिस्टेंट देखने को मिलता है, यानी कि इसका मार्केट शेयर यहाँ पर बिल्कुल भी डिक्रीज नहीं हुआ है। इनफैक्ट ये अपना मार्केट शेयर लगातार कंपनी गेन करती जा रही है। तो बी टू बी बिजनेस में तो मार्केट लीडर है ही, लेकिन साथ ही साथ बी टू सी बिजनेस में, जी हाँ, तो यानी कि बिजनेस टू कंज्यूमर, यानी कि इनका एफ एम ई जी वाला बिजनेस भी लगातार हाई डबल डिजिट्स में ग्रो हो रहा है, पच्चीस परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ आती हुई देखने को मिल रही है। तो ये एक बहुत ही शानदार कंपनी है, दोनों ही सेगमेंट में काफ़ी अच्छा काम कर रही है। मार्केट कैप की बात करें तो फोर्टी थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है, लेकिन आगे आने वाले समय मुझे लगता है इसका मार्केट कैप वन लाख करोड़ के आसपास भी जा सकता है। टाइम लग सकता है, लेकिन जिस प्रकार का इस कंपनी के पास एक बेस है, जिस प्रकार का मैनेजमेंट है, जिस प्रकार के फंडामेंटल्स है, जिस प्रकार का प्रोडक्ट portfolio, जिस प्रकार की मार्केट लीडरशिप है, डेफिनेटली काफ़ी अच्छा करेगी आने वाले भविष्य में ये कंपनी। स्टॉक का पी आपको थर्टी सेवन का देखने को मिलेगा, इंडस्ट्री के पी से थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन डेफिनेटली ग्रोथ भी यहाँ पर आ रही है। बात करते हैं रिटर्न रेशोज़ की, डेफिनेटली अच्छे खासे रिटर्न रेशोज़ हैं। आर ओ सी, आर ओ ई बहुत अच्छा है। Debt to equity almost debt free company है। फ्री कैश फ्लो देखिए हज़ार करोड़ का फ्री कैश फ्लो यहाँ पर जनरेट कर रही है पिछले तीन साल की अगर मैं बात करूँ तो। तो कंपनी के रिटर्न रेशोज नंबर्स यहाँ पर काफ़ी अच्छे, कंपनी की बैलेंस शीट काफ़ी हेल्दी है। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर्स के पास ऑलमोस्ट सिक्सटी एट परसेंट के स्टेक है, जो कि बहुत थोड़ा सा यहाँ पर कम हुआ है, लेकिन बहुत ज़्यादा कम नहीं हुआ है, क्योंकि सितंबर ट्वेंटी नाइनटीन से आप देखिए तो सिक्सटी एट परसेंट के आसपास ही प्रमोटर्स के स्टेक है।
एफ I S की बात करें तो एफ I S के स्टेक यहाँ पर दो, पिछले दो क्वार्टर से, पिछले तीन क्वार्टर से चार क्वार्टर से आप देखें तो थोड़े गिरते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट गिरावट नहीं है। लेकिन हाँ, डी I S के स्टेक यहाँ पर हमको बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। पब्लिक के पास भी सत्रह परसेंट के स्टेक है, तो ज़्यादातर आप देखेंगे तो यहाँ पर मोटा माल जो है स्ट्रॉन्ग हैंड्स में ही है, इंस्टीट्यूशंस के पास है, तो यहाँ पर अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न नज़र आता है। प्रॉफिट की ग्रोथ की बात करें, सेल्स ग्रोथ की बात करें तो देखिए sales growth double digit sales growth है पिछले पाँच साल से, profit growth high double digits में प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिल रही है। रिटर्न इक्विटी कंपनी का कंसिस्टेंट है ट्वेंटी परसेंट के आसपास। तो ओवरऑल नंबर्स देखें तो कंपनी के नंबर्स बहुत ही लाजवाब है और कंपनी के प्रोडक्ट portfolio बिजनेस सेगमेंट्स की बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छा है। अब यहाँ पर मैं मार्केट लीडरशिप की बात आपके साथ कर रहा था, तो देखिए डब्ल्यू एन सी यानी कि वायर एंड केबल प्लेयर्स में अगर हम बात करें तो यहाँ पर मार्केट लीडर कौन है? पॉलीकैब। जी दोस्तों, पॉलीकैब लगातार जैसे कि मैं आपको बता रहा था कंसिस्टेंटली एफ आई ट्वेंटी ट्वेंटी से अगर आप देखें तो ट्वेंटी टू परसेंट का मार्केट शेयर यहाँ पर ये कंपनी अभी हमको देखने को मिलता है इसका, और लगातार ये गेन कर सकती है क्योंकि इसके पास जो कैपेसिटीज़ हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त है। चाहे आप फिनोलेक्स की बात करें, के ई आई, हैवल्स, यहाँ पर डेफिनेटली बीट करती हुई नज़र आ रही है वायर्स एंड केबल्स पर। लगातार एफ एम ई जी का रेवेन्यू भी यहाँ पर ये कंपनी बढ़ाती जा रही है और वहाँ पर भी मार्केट शेयर गेन कर रही है। तो यहाँ पर गजब का एक देखिए आप रेफरेंस डेटा आपके साथ मैंने यहाँ पर शेयर किया। अब बात करते हैं एफ एम ई जी रेवेन्यू, तो देखिए कितना गजब का अप ट्रेंड है। कंसिस्टेंटली एफ एम ई जी का रेवेन्यू बारह सौ करोड़ से बारह हज़ार करोड़ हो चुका है। तो आप देखिए दोस्तों कितनी ज़बरदस्त ग्रोथ है, मतलब कि ऑलमोस्ट यहाँ पर आप मान के चलिए कि दस गुना यहाँ पर पिछले सात सालों में दस गुना इनका एफ एम ई जी रेवेन्यू हो चुका है। तो ट्वेंटी थर्टी परसेंट की ग्रोथ आसपास थर्टी थर्टी फाइव परसेंट की ग्रोथ हमको इनके एफ एम ई जी सेगमेंट में आती हुई देखने को मिल रही है। और पिछले सात सालों में पंद्रह से बाईस तक आप देखिए कंसिस्टेंट हमको यहाँ पर मार्जिन प्रोफाइल देखने को मिलती है। दस परसेंट बारह परसेंट के आसपास इनका मार्जिन यहाँ पर मेंटेन रहता है। तो उससे पता चलता है कि गजब की एफिशिएंसी यहाँ पर मैनेजमेंट दिखाता है, बिजनेस में यहाँ पर ज़बरदस्त ज़बरदस्त एफिशिएंसी है। अब यहाँ पर आपके साथ मैं शेयर करना चाहूँगा पिछली कॉन कॉल के कुछ हाईलाइट। उसमें गंधर्व टोंगिया साहब ने यहाँ पर क्या बोला, जो इनके सीएफओ हैं, इनसे क्वेश्चन पूछा गया कि डिमांड आउटलुक कैसा है, तो उनका क्या कहना था। देखिए बहुत ही अच्छा यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है, आपको ज़रूर यहाँ पर देखना चाहिए कि ओवरऑल इंडिया की ग्रोथ किस तरह की नज़र आती है और इनके बिजनेस के तो डेफिनेटली यहाँ पर बताई गई है। तो कमोडिटी प्राइसेस डेफिनेटली काफ़ी हाई थे जो फर्स्ट हाफ में हमने देखा। इनफैक्ट फर्स्ट क्वार्टर की अगर बात करें, इस साल के सेकंड क्वार्टर की बात करें, काफ़ी हाई थे। उसके बाद कमोडिटी प्राइस लगातार डिक्लाइन होते हुए हमको देखने को मिल रहे हैं। हो सकता है उसकी वजह से कुछ यहाँ पर इन्वेंट्री जो है इश्यूज होते हुए देखने को मिले, कुछ रियलाइजेशन इश्यूज हमको देखने को मिले, लेकिन इनका क्या कहना है आप ये देखिए। As far as demand environment is concerned, macros are positive. You know the country already. It is a consumption driven story as well as manufacturing story. When I think of China, I think of only manufacturing. When I think of US, I can think of only consumption. Whereas in the case of our country, it has benefits of both. तो हमारी एक इंडिया ऐसी कंट्री है जहाँ पर कंजम्पशन भी बहुत ज़बरदस्त है और यहाँ पर बेसिकली जो मैन्युफैक्चरिंग है वो भी ज़बरदस्त है, मतलब यहाँ पर कंज्यूम भी हो जाएगा और यहाँ पर ही प्रोड्यूस भी हो जाएगा। तो प्रोडक्शन कंजम्पशन को लेकर एक ही ज्योग्राफी में, एक ही डेमोग्राफी में यहाँ पर हमको गजब का एक स्केल देखने को मिलता है। तो we can produce as well as we can consume and that is where I do not see any challenge in terms of demand over mid to long term. तो लॉन्ग टर्म डिमांड यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है, जैसा कि यहाँ पर मैनेजमेंट कह रहा है। और ये इस, इस बार नहीं किया इन्होंने, पहले कई बार इन्होंने यहाँ पर चीज़ कही और इसीलिए इनका प्रोजेक्ट लीप आप देखेंगे, प्रोजेक्ट लीप के तहत इन्होंने बोला है कि आने वाले दो से चार सालों में दो ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का ये टॉप लाइन यहाँ पर अचीव करने वाले हैं और उस पाथ पे चल भी रहे हैं। और लगता है कि 2026 से पहले ही, 2026 से ही पहले ही यहाँ पर ये ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ की टॉप लाइन अचीव कर लेंगे। तो ये हो गई बात यहाँ पर इसकी। अब यहाँ पर एक चीज़ और दोस्तों हमारे लिए यहाँ पर देखना ज़रूरी है, वो अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो है, देखिए यहाँ पर क्या और ग्रोथ ड्राइवर हो सकते हैं। तो एक्सपोर्ट का यहाँ पर काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन इनका हो सकता है, ठीक है। एक्सपोर्ट का कंट्रीब्यूशन क्यों? क्योंकि अभी भी अगर बात करें तो इंडिया का जो एक्सपोर्ट है डब्ल्यू एन सी में, ठीक है, insulated W N C wires and cables में बहुत कम है। तो यहाँ पर जो पॉलीकैब है वो डेफिनेटली एक स्वीट स्पॉट पे है to grab these opportunities. Polycab है, Polycab has developed a few products complying with export requirements. Additionally under Project Leap it has set a target of double digit revenue contribution from exports which should act as a meaningful growth trigger. तो एक्सपोर्ट भी यहाँ पर एक ग्रोथ ट्रिगर हो सकता है पॉलीकैब के लिए। अभी देखिए ओनली इंडिया का जो कॉन्ट्रीब्यूशन है वो पॉइंट एट परसेंट है शेयरिंग ग्लोबल एक्सपोर्ट्स, तो बहुत ही कम है, बहुत ही कम। यहाँ से लगातार ये बढ़ता हुआ हमको देखने को मिलेगा जब हमारा इकोसिस्टम एक बहुत ज़बरदस्त इकोसिस्टम हो जाएगा, मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटीज यहाँ पर हमको बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। और जिस प्रकार चाइना प्लस वन की थीम है तो यहाँ पर डेफिनेटली मैन्युफैक्चरिंग जो कंपनीज है जैसे कि पॉलीकैब हो गई, हर सेक्टर की, चाहे मैं केमिकल की बात करूँ या फिर मैं कंज्यूमर ड्यूरेबल की बात करूँ, इंडस्ट्रियल्स इंजीनियरिंग की बात करूँ, तो वहाँ पर जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज कर रही हैं वो डेफिनेटली बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर परफॉर्म करने वाली है आगे आने वाले सालों में। यह मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। एंड डेफिनेटली जो अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ को ये लगातार बढ़ा रहे हैं, तीन से चार सौ करोड़ का एफ आई ट्वेंटी थ्री में केपेक्स करने वाले हैं और एफ एम ई जी में भी ये केपेक्स करेंगे, वहाँ पर भी ये अच्छा खासा जो है ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक ग्रोथ की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर डेफिनेटली मार्जिन्स भी इंप्रूव होंगे। हो सकता है इस क्वार्टर में थोड़े से हमको प्रेशर देखने को मिले, बिकॉज अभी आप देखिए कॉपर की प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा हो चुके थे। कॉपर की प्राइसेस यानी कि मेट जो कमोडिटी है उसके प्राइसेस काफ़ी हाई थे, लेकिन जैसे ही अभी growth increase interest rate hike होने की बात हुई तब से लेकर आप देखिए कमोडिटी हमको गिरती हुई देखने को मिल रही है और कॉपर भी एक कमोडिटी है और इनका रॉ मटेरियल है कॉपर, तो कॉपर की प्राइसेस भी गिर चुकी है। तो जो इनके इन्वेंट्रीज हैं उस पर रियलाइजेशंस कम होते हुए देखने को मिल सकते हैं, तो थोड़ा वो प्रेशर हो सकता है, उसकी वजह से मार्जिन थोड़े इंप्रूव होंगे। लेकिन मैनेजमेंट ने बोला है कि सेकेंड हाफ से यहाँ पर डेफिनेटली इनको यहाँ पर इंप्रूव होते हुए देखने को मिलेंगे, मार्जिन यहाँ पर वो वापस मेंटेन करते हुए नजर आएंगे एक्सपेक्ट एफ एम ई जी में भी और यहाँ पर साथ ही साथ बी टू बी में भी। तो इस स्टॉक को मुझे लगता है आपको डेफिनेटली एस I P करनी चाहिए, कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं है। लॉन्ग टर्म multibagger company ये मुझे नज़र आती है। बी टू बी स्पेस में भी अच्छा कर रही है और बी टू सी जो है फ्रंट पे भी अच्छा कर रही है और इसी की एक कंपटीटर है पी के आई इंडस्ट्रीज़, वो भी अच्छी कंपनी यहाँ पर नज़र आती है क्योंकि वो भी एफ एम ई जी में काफ़ी अग्रेसिव हो होने की बात कर रही है आगे आने वाले भविष्य में। लेकिन पॉलीकैब यहाँ पर मार्केट लीडर है। कंपनी के अगर हम रेशोज़ की बात करें तो वो भी ज़बरदस्त है। कंपनी की जो बैलेंस शीट है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है पॉलीकैब की, और इसीलिए इसको थोड़ा सा हाई पी भी मिलता है। और एफएमईजी का भी यहाँ पर रेवेन्यू लगातार बढ़ रहा है, इसलिए भी इनका पी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। अब बाइंग कहाँ करनी है तो आप देखिए काफ़ी टाइम से ये स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है, स्ट्रेंथ काफ़ी है स्टॉक में। शॉर्ट टर्म अगर हम ट्रेंड देखें तो अप ट्रेंड में हमको स्टॉक देखने को मिलता है। 200 day moving average, 50 day moving average के ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। और ये काइंड ऑफ जो पैटर्न है आपने याद हो तो आपने देखा होगा एसआरएफ में भी हमको देखने को मिला था। तो एसआरएफ की तरह मुझे लगता है इसमें भी एक ब्रेकआउट होगा और उसके बाद अच्छी खासी तेजी होगी। तो आप इसको करंट मार्केट प्राइस पे बाय कर सकते हैं अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है। नहीं तो अगर ये गिरता है तो मुझे लगता है ये स्टॉक फिर आपको आता हुआ देखने को मिलेगा करीब करीब two four four zero zero, twenty four hundred के आसपास आता है तो आप इसमें फिर से एक बार बाइंग कर सकते हैं। और, और गिरता है because of adverse situation, global अगर कुछ यहाँ पर नेगेटिव क्यूज रहते हैं तो ये 2100 के लेवल या फिर 2000 के लेवल्स पे आता है तो आप डेफिनेटली उसको इसमें जो है अपनी एसआईपी को बढ़ा सकते हैं क्योंकि कंपनी काफ़ी अच्छी है। तो आई होप ये वीडियो दोस्तों आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा पॉलीकैब को लेकर आपका क्या ओपिनियन है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.